अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आप देखेंगे सिर्फ सुपर hit dramas जो कि रोमांटिक स्टोरी पर मबनी है और 2022 के दौरान ही नशर हुए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल ए मुश्त खाक। ए मुश्त खाक एक romantic drama है जो कि जियो पर नशर हुआ। इस ड्रामे में काम करने वाले फनकारों के नाम फिरोज खान और सना जावेद है। मुस्तजाब होता तो मुसलमान है और एक मुसलमान घराने में पैदा हुआ होता है, मगर बाहर मुल्क में रहने की वजह से उसे ना तो इस्लाम का ज्यादा कुछ पता होता है और ना नमाज वगैरह पढ़ता है। दुआ जो कि कुरान की स्टूडेंट होती है और बहुत ही दीनदार और सलीकामंद होती है। मुस्तजाब और दुआ की माएँ बहुत अच्छी दोस्त होती हैं। मुस्तजाब की माँ को दुआ बहुत पसंद होती है और वो उसे अपनी बहू बनाना चाहती है। वो मुस्तजाब को दुआ के घर लाकर उसके माँ बाप और दुआ से मिलवाती है। मुस्तजाब को दुआ पसंद आ जाती है और उन दोनों की शादी भी हो जाती है। शादी के बाद दुआ को मुस्तजाब के मुसलमान होने पर शक होता है और यहाँ तक कि बात तलाक तक पहुँच जाती है। दुआ कोर्ट के जरिए मुस्तजाब से तलाक ले लेती है। तलाक के बाद मुस्तजाब बिल्कुल पागल सा हो जाता है और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम की तरफ वापस आ जाता है। ड्रामा देखने के काबिल है तो इसे जरूर देखिएगा। ड्रामा सीरियल संगेमा। सुपरहिट संगेमा ड्रामा रोमांस और सस्पेंस में कमाल ड्रामा था जिसने देखने वालों को आखिर तक मुतवज्जह किए रखा। हलमंद का अपने बाप का बदला लेने से जरगूना का बेटे की गलती पर भी उसे मोहब्बत देने तक का बेहतरीन रहा। हिकमत अपनी खाला ज़ाद गुलमीने को पसंद करता था, मगर उसके बड़े भाई हलमंद ने गुलमीने पर हुक करके दुश्मनी में पहल की जो आखिर तक निभाता रहा। ड्रामे में पश्तो रिवायात में हुक जैसी फरसोदा रस्म को ख़त्म करना दिखाया गया है और उसके नुकसानात भी वाज़ेह किए गए हैं। ऐसी सूरत हाल में खातून और उसके घर वाले बुरी तरह मुतासिर होते थे और या तो वो खातून हमेशा के लिए घर बैठ जाती और उसका रिश्ता कहीं नहीं हो पाता था, या ऐसी इत्तलात भी हैं कि लड़की को कोई नुकसान पहुंचा दिया जाता था जिससे उस लड़की के रिश्ते से बाकी लोग गुरेज करते। जहां एक तरफ गुलकार आतिफ असलम संगे माह में डेब्यू कर रहे हैं, वहीं इस ड्रामे के दीगर कास्ट में सानिया सईद, सामिया मुमताज, नुमान एजाज और उनके बेटे सावियार एजाज, कुबरा खान, हानिया आमिर और मिकाल जुल्फिकार शामिल हैं। इस ड्रामे को अपनी वॉच लिस्ट में जरूर शामिल कीजिएगा। ड्रामा सीरियल परिज़ाद। परिज़ाद एक रोमांटिक सीरियल है। ये आजकल के कम सूरत नौजवानों की कहानी है जिसे हाशिम नदीम ने लिखा और हम टीवी पर चलाया गया। परिज़ाद यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाला लड़का होता है जो एक लड़की को पसंद करता है, लेकिन गरीबी और अपनी रंगत के बाइस अपनी मोहब्बत को छोड़कर शहर चला आता है, जहां वो अनगिनत मेहनत करने के साथ साथ कई लोगों के दिल जीत लेता है। ड्रामे में बताया गया है कि आपकी शक्ल सूरत ही सब कुछ नहीं होती, काबिलियत इखलाक ही आपकी शख्सियत होती है। सब्र हौसले से आगे बढ़ना चाहिए। परिज़ाद की शोहरत की वजह कहानी का मुनफरिद होना था। इस मुल्क में नौजवानों की अक्सरियत डिग्रियां लेने के बाद दर दर की ठोकरें खाती हैं और बेरोजगारी के ताने ही सुनती हैं।
ये भी एक हकीकत है कि इस समाज में रंग, नस्ल, ज़बान, ज़ात पात या मजहब वगैरह की बुनियाद पर लोगों को कमतर या बदतर समझा जाता है। ड्रामा सीरियल ये न थी हमारी किस्मत। ये न थी हमारी किस्मत एक सुपरहिट रोमांटिक pakistani serial है, जिसकी व्यूअरशिप 2022 में बहुत स्ट्रॉन्ग थी। सैयद अली रजा उसामा की हिदायतकारी में बनने वाले इस ड्रामे को सिक्स सिग्मा प्लस प्रोडक्शन और नेक्स्ट लेवल एंटरटेनमेंट ने प्रोड्यूस किया था, जिसकी हिदायत सैयद अली रजा उसामा ने दी थी। ये न थी हमारी किस्मत की ड्रामा निगार सीमा मुनाफ है। ड्रामा ये न थी हमारी किस्मत में मुनीब भट्ट, हिरा मानी, नूर हसन और आयशा वान ने अदाकारी की। ये उन दो बहनों की कहानी है जिनकी एक ही घर में गैर मुतवक्के तौर पर शादी हो जाती है और उनको दरपेश मुश्किलात उन दोनों की जिंदगी अजीरन कर देती है। मुंतहा बड़ी बहन एक अच्छी तालीम याफ्ता है। एक अमीर आदमी से शादी करने के बाद अलिशबा छोटी बहन के लिए हमेशा आसान जिंदगी की ख्वाहिश रखती है, लेकिन ऐसा नहीं होता। इस रोमांटिक सीरियल को अपनी वॉच लिस्ट में जरूर शामिल कीजिएगा। ड्रामा सीरियल परिस्तान। परिस्तान ड्रामा हालिया सुपरहिट रोमांटिक सीरियल है। ये एक लड़की की लव स्टोरी है जिसका नाम परी है। ये एक रोमांटिक स्टोरी है और इसमें एक ही नहीं चार से पांच लव स्टोरीज हैं। ये ड्रामा दो घरों पर मुश्तमिल है। परी एक यतीम लड़की है और अपने मामू के घर में रहती है। दूसरा घर अरसम का है जो अपनी दादी और भाई के बच्चों के साथ रहता है। परी और अरसम में नोक-झोंक और नफरत का माहौल होता है, लेकिन कुछ अरसे बाद अरसम को समझ आ जाती है कि परी गलत लड़की नहीं है। दूसरी उजाला जो कि परी की ममानी की बेटी है, वो अपने खालाजाद को पसंद करती है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से उनका रिश्ता नहीं हो रहा। तीसरी लव स्टोरी परी की फुप्पी की है जो किसी को पसंद करती थी और उसने उन्हें धोखा दे दिया। आखिर में सब मिलकर एक दूसरे की लव स्टोरी मुकम्मल करवाते हैं। यूं परिस्तान की फैमिली कंप्लीट हो जाती है। यकीनन ये सीरियल आपको बहुत पसंद आएगा। ड्रामा सीरियल हब्स। हब्स एक सुपरहिट रोमांटिक सीरियल है। इसकी कहानी फिरोज खान के गिर्द घूमती है जो अपनी बीवी आयशा यानी उशना शाह को अपनी पर्सनल असिस्टेंट की जॉब देते हैं और दोनों घरेलू मजबूरी के तहत शादी करते हैं। बाद में फिरोज खान दूसरी शादी भी करता है। हब्स ड्रामे की कहानी आलिया मखदूम ने लिखी, जबकि हिदायतकार मस्दक मलिक हैं। इसके अलावा ड्रामा हुमायूं सईद और शहजाद नसीब ने प्रोड्यूस किया है। ब्लॉकबस्टर ड्रामा सीरियल की रेटिंग 9.5 मिलियन से जायद है। अदाकारा फिरोज खान और उशना शाह के ड्रामा सीरियल हब्स में उनकी कड़कदार केमिस्ट्री और अदाकारी ने मद्दाहों के दिल जीत लिए। आयशा उमर फिरोज खान की दूसरी बीवी का रोल प्ले कर रही हैं। ड्रामा सीरियल अंतुल हयात। अंतुल हयात एक रोमांटिक मेगा सीरियल है। मोहब्बत, हसद और इंतकाम की इस दिलचस्प कहानी में लुबना समिया और तबस्सुम इस कहानी के तीन सितारे हैं जो इन तीन बहनों के गिर्द घूमती है। जिंदगी और ताल्लुकात इससे कहीं ज्यादा पेचीदा साबित हुए जिसकी उनको पहली तवक्को थी। एक ड्रामा के तौर पर यह कहानी चैलेंजेस पर मरकूज है जो आज के जदीद मुआशरे में शादी के बाद खवातीन को दरपेश है।
लुबना का किरदार अदा करने वाली मशील मुमताज भी इस जोड़ की रुकन है। लुबना एक खुद एतमाद खातून है जो इस दुनिया में अपने मकाम के लिए जद्दोजहद कर रही हैं। मुनफरिद रोमांटिक स्टोरी के लिए ये ड्रामा जरूर देखिए। ड्रामा सीरियल वो पागल सी। वो पागल सी एक नया इमोशनल रोमांटिक सीरियल है। इसका हाल ही में इख्तिताम हुआ है। व्यूअर्स उसे हिरा खान यानी हमसफर की रूमी और साद कुरैशी की वजह से देख रहे हैं, वरना जबाब राना ने तो आम सी अदाकारी की है। उसका ओरिजिनल लबो लहजा और तलफ़्फ़ुज़ खासा पेंडू टाइप है और ये बहुत कोशिश करके चबा चबा कर उसे ठीक अदा करने की कोशिश करती है और इस कोशिश में वो मजीद अजीब लगती है। ड्रामे में बेला यानी ड्रामे की हीरोइन की बहन का जो रोल कर रही है, उस लड़की का शौहर एक बूढ़ा शख्स दिखाया गया है और जिस तरह के मसाइब का सामना उनको उसकी वजह से होता है वो बहुत इमोशनल है। लड़कियों का पैसे की लालच में मर्द को फंसाना और फिर साजिश पर साजिश करना ड्रामों का थीम तसलसल से बनता चला जा रहा है। ड्रामा सीरियल इश्क ला। इश्क ला हम टीवी की पेशकश है। ये ड्रामा हाई रेटिंग लेकर कामयाब तरीन रहा। ये एक रोमांस भरी कहानी है। कहानी का महूर इसके टाइटल इश्क ला यानी इश्क की नफी से जाहिर है, जो उसके तीन मरकजी किरदारों की जिंदगी से पर्दा उठाती है, जो हर लिहाज से एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। सजल अली ने शनाया का किरदार निभाया है, जो कि एक हमदर्द, बहादुर खातून, सहाफ़ी और समाजी कारकुन है। अजान समी खान ने अजलान का रोल अदा किया है, जिसका ताल्लुक अपर क्लास से है, लेकिन वो कामयाब बिजनेसमैन होने के साथ साथ एक खुद पसंद, मगरूर और खुदा पर यकीन न रखने वाला नौजवान है। अजलान और शनाया का ताल्लुक दोस्ती से शुरू होकर मोहब्बत, शादी और आखिर में इश्क में तब्दील हो जाता है। तीसरा और सबसे अहम युमना जैदी की जानिब से निभाया गया अस्का का किरदार था, जो उन लोगों की जद्दोजहद की अक्कासी करता है जो मुआशरे में निचले तबके से ताल्लुक रखने के बावजूद अपनी मेहनत और खुलूस से कामयाबियों के मनाजिल तय कर लेते हैं। अस्का ने अपने शफाफ दिल, खुदा पर पुख्ता यकीन, एहसासमंदी और बेलौस मोहब्बत से नाकाबिल तस्खीर किले भी फतह कर लिए। शनाया की मौत, अस्का का डॉक्टर बनना और फिर अजलान से कागजी निकाह उस कहानी का अहम मोड़ था। ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी। ए आर वाई के प्लेटफॉर्म से पेश किया जाने वाला ड्रामा सीरियल कैसी तेरी खुदगर्जी को बेस्ट प्रोजेक्ट कहा जाए तो गलत ना होगा। ये एक सुपरहिट रोमांस साबित हुआ है। अगर कास्ट देखी जाए तो बेस्ट है, जो अपनी अदाकारी में अपना लोहा मनवा चुके हैं। दानिश तैमूर, दुर्रेफिशा, नुमान एजाज, अतीका ओढ़ो, लैला वास्ती, शहूद अलवी और दीगर बहुत से अदाकार इस ड्रामे में अपनी अदाकारी के जौहर दिखा रहे हैं। शमशेर जो बिजनेस टाइकॉन का ओबाश बिगड़ा हुआ लड़का है, महक जो मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखती है। शमशेर को महक से इस हद तक मोहब्बत हो जाती है कि वो उसका जीना मुश्किल कर देता है कि वो अपने मरने का नाटक करती और फिर दोबारा शमशेर की नजरों में आ जाती है और शमशेर की धमकी के बाद अपनी फैमिली को बचाने के लिए उससे निकाह कर लेती है। पर शमशेर के इस कदम से उसकी फैमिली नाखुश और महक को नापसंद करती है। इसी मोहब्बत नफरत के दरमियान पनपती ये कहानी आगे क्या मोड़ लेगी, इसके लिए यूट्यूब स्ट्रीमिंग पर ये सीरियल मौजूद है, जरूर देखिए।
तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन जो कि सुपर हिट romantic ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।